हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करें कार्यपत्रक उनहत्तर की, जो कि 18 दिसंबर के लिए जारी किया गया है। ये कक्षा नौ का विज्ञान विषय कार्यपत्रक है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक नाम लिखेंगे। बच्चों, हमारा पाठ चल रहा है कार्य तथा ऊर्जा, और इसमें तो अब तक हम कार्य के बारे में और विभिन्न प्रकार की ऊर्जाओं के बारे में पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने पिछले कार्यपत्रक में कुछ कार्यपत्रक में जाना था स्थिर ऊर्जा और गतिज ऊर्जा को कैसे हम गणना कर सकते हैं गणितीय सूत्रों के द्वारा। तो आज की कार्यपत्रक में आपके लिए है ऊर्जा संरक्षण का नियम बच्चों। तो चलिए देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज की पाठ में आपके लिए क्या नया खास है और आज का कार्यपत्रक आपको क्या समझाना चाहता है बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं। जब भी ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित होती है तो उस निकाय की कुल ऊर्जा अपरिवर्तित रहती है। ऐसा ऊर्जा संरक्षण के नियम के कारण होता है। यह नियम के अनुसार ऊर्जा का ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, उसे इसका केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण हो सकता है। ऊर्जा संरक्षण का नियम सभी स्थितियों और सभी प्रकार के परिवर्तनों के लिए मान्य है। यानी कि ऊर्जा को ना तो हम बना सकते हैं ना ही खत्म कर सकते हैं, परंतु एक प्रकार की ऊर्जा को दूसरे रूप में या एक रूप की ऊर्जा को दूसरे रूप में रूपांतरण कर सकते हैं, उसे परिवर्तित कर सकते हैं बच्चों। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, एक सरल उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए m द्रव्यमान की वस्तु h ऊंचाई से स्वतंत्र पूर्वक गिराई जाती है। प्रारंभ में स्थिति ऊर्जा mgh यानी कि काइनेटिक पोटेंशियल एनर्जी तथा गतिज ऊर्जा बराबर शून्य जीरो, क्योंकि इसका प्रारंभिक वेग शून्य है। इस प्रकार वस्तु की कुल ऊर्जा mgh है। जब ये वस्तु गिरती है तो उसकी स्थिर ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है। यदि किसी दो, किसी दिए हुए क्षण पर वस्तु का वेग v है तो गतिज ऊर्जा बराबर one by two M V square, यानी कि काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी बराबर हो जाएगी one upon two M V square के बच्चों। आगे है, वस्तु जैसे जैसे नीचे गिरती है इसकी स्थिर ऊर्जा कम होती जाती है तथा गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है। यानी जैसे जैसे नीचे गिरेगी ये क्या होगा, इसकी स्थिर ऊर्जा कम होगी यानी कि पोटेंशियल एनर्जी कम होगी और जो गतिज ऊर्जा है यानी काइनेटिक एनर्जी है वो बढ़ती चली जाएगी बच्चों। आगे है, जब वस्तु धरती पर पहुंचने वाली होती है तो H zero होगी तथा इस अवस्था में वस्तु का अंतिम वेग v अधिकतम होगा, इसलिए अब गतिज ऊर्जा अधिकतम तथा स्थिर ऊर्जा न्यूनतम होगी। यद्यपि तभी वस्तु, सभी बिंदुओं पर वस्तु की स्थिर ऊर्जा तथा ऊर्जा का तथा गतिज ऊर्जा का योग समान होगा, अर्थात स्थिर ऊर्जा mgh plus गतिज ऊर्जा एक बटे दो एम we square, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी अचर या अपरिवर्तित रहेगी बच्चों। किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा तथा स्थिर ऊर्जा का योग उसकी कुल यांत्रिक ऊर्जा होता है। तो बच्चों अगर साधारण शब्दों में कहें तो ये कहना चाहता है कि जब वस्तु सबसे ऊंचाई पर रहेगी तो उसकी के ई यानी काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा शून्य रहेगी, क्योंकि किसी भी वस्तु की कुछ स्थिति हो, जिस स्थिति में वह है उसके कारण जो ऊर्जा होती है वो कहलाती है स्थिर ऊर्जा या पोटेंशियल एनर्जी। और कोई वस्तु कितनी तेज़ी से वेग कर रही है या वेग करने की वजह से जो उसमें ऊर्जा प्राप्त हुई है वो कहलाती है उसकी गतिज ऊर्जा, या गति के कारण जो ऊर्जा मिलती है वो गतिज ऊर्जा या काइनेटिक एनर्जी कहलाती है। तो यहाँ पे वो गति नहीं कर रही है फिलहाल, तो इसकी ऊर्जा हो गई के ई या काइनेटिक एनर्जी या क्या आपका गतिज ऊर्जा होगी शून्य, और पोटेंशियल एनर्जी या स्थिर ऊर्जा होगी अधिकतम। लेकिन जब ये नीचे की तरफ गिरना शुरू करेगी तो जो स्थिर ऊर्जा है वो घटेगी और गतिज ऊर्जा बढ़ती चली जाएगी। एक समय ऐसा आएगा कि स्थिर ऊर्जा न्यूनतम या शून्य पे पहुंच जाएगी और गतिज ऊर्जा जो है वो अपने अधिकतम नंबर पे पहुंच जाएगी, जो कि जी बराबर होगा जितने पर शुरुआती दौर में पीई यानी स्थिर ऊर्जा थी उस वक्त जब वो ऊपर रखी हुई थी एच हाइट पे बच्चों। चलिए आगे देखते हैं बच्चों क्या लिखा है। हम देखते हैं कि किसी पिंड के मुक्त रूप से गिरते समय इसके पथ में किसी बिंदु पर स्थित ऊर्जा में जितनी कमी होती है गतिज ऊर्जा में उतनी ही वृद्धि होती है, यानी कि एक में कमी होगी तो दूसरे में वृद्धि होती चल जाएगी बच्चों। आगे है, इस प्रकार गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा का गतिज ऊर्जा में निरंतर रूपांतरण हो रहा है। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा गतिज ऊर्जा में निरंतर परिवर्तित हो रही है जब ऊपर से वो नीचे गिर रही है कोई वस्तु। तो बच्चों ये तो बात हुई आपके कार्यपत्रक की। अब जरा प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, ऊर्जा संरक्षण का नियम लिखिए। तो ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या कहता है बच्चों? इस नियम के अनुसार ऊर्जा को ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण हो सकता है। ये ऊर्जा संरक्षण का नियम है बच्चों। प्रश्न नंबर दो है, एक गतिशील गोलक कुछ समय पश्चात विराम अवस्था में क्यों आ जाता है? अंततः इसकी ऊर्जा का क्या होता है? क्या यह ऊर्जा संरक्षण नियम का उल्लंघन है? तो बच्चों सबसे पहले एक स्थिति समझिए, एक सरल गोलक या लोलक चल रहा है तो वो कुछ दूरी तय करता है, जैसे जैसे वो दूरी तय करता है वो चलता जाता है। लेकिन हमारे जो अगर नॉर्मल भाषा में समझे तो हमारे जो आसपास के वातावरण है उसमें एक और बल काम करता है, वो होता है वायु के द्वारा लगाया गया घर्षण बल, जिसे हम फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं अंग्रेजी में।
तो जब ये गोला घूम रहा होता है या पिंड घूम रहा होता है या लोलक घूम रहा होता है, तो इस पे क्या लगना शुरू होता है, गतिशील गोलक पे वो घर्षण बल लगना शुरू होता है। जो घर्षण बल क्या होता है, बल की विपरीत दिशा में लगता है और क्या करता है, वस्तु को रोकने का काम करता है एक तरह से। यानी कि एक जब गाड़ी चल रही है उसमें हमने ब्रेक लगाने का काम किया है, तो होगा क्या, जब उसकी जो गति है वो कम होगी तो ये जो घर्षण बल है ये बढ़ता चल जाएगा। जैसे कि अभी हमने पढ़ा ऊर्जा संरक्षण के नियम में कि एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, क्योंकि जो उसकी वैल्यू है यानी कि जो उसका माप है वो सेम रहना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होगा, ऊर्जा संरक्षण का नियम का उल्लंघन तो होगा नहीं, लेकिन उसको काम करते हुए जैसे जैसे वो रुकने की स्थिति में आता जाएगा ये बढ़ता चल जाएगा, घर्षण बल बढ़ता चल जाएगा और एक स्थिति ऐसी आएगी घर्षण बल अधिकतम हो जाएगा और जो वेग है उसका वेग के कारण जो उसमें ऊर्जा चल रही है वो खत्म होती हो जाएगी, तो तब वो रुक जाएगा बच्चों, विराम अवस्था में आ जाएगा। तो यहाँ पे ऊर्जा संरक्षण का नियम का पालन किया जा रहा है एक तरह से, ये कह सकते हैं हम। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, कुछ अलग ही है आपका प्रश्न नंबर तीन, और इसे पर ध्यान से भी कीजिएगा बच्चों। प्रश्न नंबर तीन है, बीस किलोग्राम का कोई पिंड चार मीटर की ऊंचाई से मुक्त रूप से गिराया जाता है। निम्न सारणी के अनुसार प्रत्येक स्थिति में गतिज तथा स्थितिज तथा गतिज ऊर्जा की गणना करके सारणी में भरिए। जी बराबर दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो करना क्या है आपको, चार मीटर, तीन मीटर, दो मीटर, एक मीटर, इतनी ऊंचाई पे ये सारी की सारी टेबल में जानकारियाँ भरनी है। और जब आप इसे देखेंगे तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी आज के कार्यपत्रक में आपको क्या बताया गया बच्चों। ठीक है बच्चों, चलिए देखते हैं इसे गणना करके इसकी। तो बच्चों जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो आप टेबल में सारी चीज़ों को, वैल्यू को एक साथ भरते चले जाना। हमें यहाँ पे गिवन है m बराबर ट्वेंटी के जी, जी बराबर टेन और h बराबर फोर। तो हमें हर हाइट पे इसका क्या निकालना है कि कितनी इसमें पोटेंशियल एनर्जी है, ईपी है, कितनी इसमें काइनेटिक एनर्जी, यानी कि गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा दोनों को निकालते चले जाना है साथ के साथ। ठीक है बच्चों, तो जब सबसे पहले हम फोर मीटर हाइट पर निकालेंगे इसे, तो इसमें पोटेंशियल एनर्जी या स्थितिज ऊर्जा कैसी होगी, एम जी एच बीस गुणा दस गुणा चार, और ये होगी आठ सौ जूल। अब क्योंकि यहाँ पे वी जीरो है, यानी कि वो मूव नहीं कर रही है क्योंकि पोजीशन है खाली उसकी, इस वजह से, तो इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी बच्चों, गतिज ऊर्जा हो जाएगी जीरो। तो इन दोनों का जो जोड़ होगा, यानी इन दोनों का सम जो होगा वो हो जाएगा आठ सौ जूल या एट हंड्रेड जूल। अब जब हम आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा ट्रिकी जो चीज़ों को समझना है बच्चों, यहाँ से समझना है आपको।
अब हम पहुंच गए तीन, तीन मीटर या थ्री मीटर हाइट पे, यानी कि चार मीटर से तीन मीटर हाइट पे ऑब्जेक्ट पहुंच गया। अब क्या होगा, अब हमें इसका पहले v निकालना पड़ेगा। अगर हमें काइनेटिक एनर्जी या गतिज ऊर्जा निकालनी है तो पहले v स्क्वायर निकालना पड़ेगा, उसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी जब हम आगे बढ़ सकते हैं। तो हमें चाहिए कि इक्वेशन कौन सी, v square minus U square बराबर टू ए एस। तो यहाँ पे u जीरो है क्योंकि इनिशियल स्पीड जीरो होती है हर बार, a बराबर g बराबर दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ये दोनों बराबर हो जाएंगे क्योंकि एक्सीलेशन और जो ग्रेविटी है, गुरुत्वाकर्षण है, वो बराबर हो जाएगा बच्चों। तो s बराबर कितना हो जाएगा, चार माइनस तीन, भाई चार मीटर हाइट थी, तीन मीटर पे वो पहुंच गया, तो उसका तौर उसके उसमें कितना आ जाए, वो v की वैल्यू कितने की निकालनी है हमें, एक मीटर की निकालनी है। तो जब हम इसे वैल्यू को रखेंगे यहाँ पे बच्चों, v स्क्वायर माइनस यू बराबर दो गुणा दस गुणा एक, यानी कि two into ten into one, तो we square बराबर जाएगा ट्वेंटी के। ठीक है बच्चों, अब, अब क्या करना है हमें, इन दोनों वैल्यू को उसमें पुटअप करना है। यहाँ पे क्या होगा, एम जी एच की वैल्यू में two twenty into ten into three, three क्यों, क्योंकि तीन मीटर हाइट पे वो पहुंच गई है, तो ये आएगा आंसर सिक्स हंड्रेड यानी छः सौ। और यहाँ पे क्या होगा, one upon two into twenty, M twenty है और वी स्क्वायर हमने निकाला है बराबर है ट्वेंटी के, तो ये आ गया टू हंड्रेड। अच्छा एक चीज़ नोट कीजिए अब आप इसमें, ऊपर वैल्यू थी एट हंड्रेड जो कि आपको बाद में भी देखने को मिलेगी, नीचे जब तीन मीटर पे आ गई दोनों का सम आ गया तब भी एट हंड्रेड। ठीक है बच्चों, तो ये सेम रहेगा। अब आगे देखते हैं, चलो अब जब हम पहुंच गए दो मीटर हाइट पे बच्चों, या तीन टू मीटर हाइट पे जब हम पहुंच गए तो क्या होगा बच्चों, अब सेम कंडीशन वही अप्लाई करेंगे हम, इक्वेशन लगाएंगे अपनी v square minus U square ताकि हमें वी स्क्वायर मिल सके। अब यहाँ पे कितना हो गया, एस बराबर four minus two is equal to two metre, यानी दो मीटर रह गया वो। अब जब इसमें वैल्यू पुटअप करेंगे हमारा आ जाएगा वी स्क्वायर बराबर फोर्टी या चालीस। फिर यहाँ पे वैल्यू पुटअप करेंगे M G H twenty into ten into two, यानी बीस गुणा दस गुणा दो, दो क्यों, क्योंकि दो मीटर हाइट पर पहुंच चुकी है, तो ये आ गई चार सौ जूल या फोर हंड्रेड जूल। और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे जब वैल्यू पुटअप करेंगे हम तो ये आ जाएगी चार सौ जूल या फोर हंड्रेड जूल यहाँ पे भी। ठीक है, अब इस स्टेज पे क्या हो गया, ये बीच में पहुंच गई है क्योंकि चार मी-, चार मीटर हाइट थी टोटल, चार का आधा दो, यानी कि ये इस स्टेज पे पहुंच करके लगभग बराबर हो गई एनर्जी, four hundred, four hundred plus four hundred, eight hundred, यानी चार सौ प्लस चार सौ इक्वल टू आठ सौ जूल। ठीक है बच्चों, अब आगे जब हम बढ़ेंगे क्या करेंगे बच्चों, आगे बढ़ने फिर वही करेंगे हम, यानी कि अपनी इक्वेशन लगाएंगे v square minus u square is equal to two A S, और बाकी चीज़ें यहाँ पे सेम रहेंगी। अब एस क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा तीन मीटर, यानी कि तीन मीटर उसने दूरी तय कर ली है, यानी कि यहाँ पे क्या हो रही है, यहाँ पे हाइट घट रही है और इसका जो ये है एस जो है वो बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे we square निकलेगा हमारा सिक्सटी, जब हमें इस इक्वेशन में इसे पुटअप करेंगे, यानी वी स्क्वायर माइनस जीरो बराबर two into ten into three, यानी टू दो गुणा दस गुणा तीन, we square आ जाएगा हमारा सिक्सटी यानी साठ, ठीक है बच्चों। अब जब इसमें वैल्यू पुटअप करेंगे हम तो ये आएगा ई पी बराबर एम गुणा जी गुणा H B twenty into ten into one, ये आएगा टू हंड्रेड, और यहाँ पे जब वैल्यू पुटअप करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा सिक्स हंड्रेड, और ये, ये रह गया था लिखा हुआ बच्चों, तो ये आ गया six hundred is equal to eight hundred joule, यानी कि यहाँ पे भी ये सेम ही रहेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आखिरी पोजीशन कब आएगी बच्चों, जब वो ग्राउंड पे पहुंच जाएगा। तो जब वो ग्राउंड पे पहुंचेगा तो उस केस में हाइट हो गई जीरो, तो ये तो सीधा सीधा निकल गया हमारा, यानी कि ईपी यानी कि हमारी जो स्थित ऊर्जा है या पोटेंशियल एनर्जी है वो सीधी सीधी हो गई जीरो। अब जैसी हमारी शुरुआत में काइनेटिक एनर्जी या गतिज ऊर्जा थी बच्चों। अब हमें निकालना पड़ेगा वी वापस से, तो उसके लिए फिर फॉर्मूला यही लगाएंगे, V square minus U square बराबर two A S, U zero metre है, ए बराबर जी गुना ए, ए बराबर जी बराबर दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर या टेन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, और एस हो जाएगा यहाँ पे फोर माइनस जीरो, यानी कि जीरो पहुँच गए हम, उल्टा चल रहे थे ना तो जीरो पहुँच गए। अब अभी हो गया फोर, फोर मीटर हो गया। तो जब इसमें वैल्यू पुटअप करेंगे हमारा ये आएगा we square बराबर एट्टी, और इसे जब हम सॉल्व करेंगे टोटल को तो हमारा आंसर आ जाएगा एट हंड्रेड बच्चों। अब जो एट हंड्रेड आ गया तो दोनों का सम आएगा या जोड़ आएगा एट हंड्रेड, ठीक है बच्चों। तो ये तो हुई सॉल्यूशन की बात। अब जब हम टेबलों को देखेंगे अपनी तो हमें क्या देखने को मिलेगा बच्चों, देखते हैं चलिए। तो बच्चों जब हम इस पूरी की पूरी अपनी टेबल को कंप्लीट करेंगे तो हम पाएंगे कि जो गतिज ऊर्जा है, जब शुरुआत हुई किसी वस्तु की गिरने की, जब शुरुआत हुई तो गतिज ऊर्जा या काइनेटिक एनर्जी तब थी जीरो, ठीक है बच्चों, और स्थित ऊर्जा या पोटेंशियल एनर्जी थी सबसे ज़्यादा।
जब वस्तु धरती के ऊपर पहुंची या धरती के पास में पहुंची तो स्थिर ऊर्जा हो गई जीरो और गतिज ऊर्जा या काइनेटिक एनर्जी हो गई 800। यानी कि दोनों ही केस में जो कुल ऊर्जा थी वो 800 रही। और जब अगर हम बाकी की स्थितियों पे ध्यान दें थोड़ा सा, ये वाली, ये वाली, ये वाली, इस स्थिति पे भी ऊर्जा जो है सेम ही रही है, यानी जो पूरी ऊर्जा थी, कुल ऊर्जा थी, वो लगभग सेम रही है। तो ये क्या दर्शाती है बच्चों? ये दर्शाती है कि जो हमारा जो नियम है, हमारा जो नियम है बच्चों, ऊर्जा संरक्षण का नियम, वो क्या कहता है कि वो कहता है कि जब एक प्रकार से दूसरे प्रकार की ऊर्जा में परिवर्तन होता है तो ऊर्जा का जो है वो सेम रहती है, उतनी की उतनी ही रहती है। ये ये दर्शाता है बच्चों। तो बच्चों ये होगी आपकी worksheet कंप्लीट और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.